आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, मेरा नाम रुबे का लियाकत है और आप इस वक्त देख रहे हैं देश का नमबर वन चानल, News 18 इंडिया राम की पैड़ी पर एक बहुत बड़ा जमावड़ा आपके सामने मौजूद है और एक ऐसा चेहरा आज आपको नहीं देखेगा जिसके मुख से राम की धुन्ना निकल रही हो, जैसिया राम न निकल रहा हो, तो एक बार हो जाए जोरोशे, जैसिया राम आयोध्या में हम मौजूद है और आयोध्या को मैं 2011 से देखती हुई आ रही हूँ, आज जो आयोध्या नजर आ रही है ऐसा लग रहा है कि दुलहन की तरह सज गई है, बस राम आने को है, बच्चा बच्चा हर दरीचा इस वक्त वो चेहरे पर दो इंच मुस्कान लिए न नया अध्याए आपके सामने लेकर मैं आजर हो गई हूँ, बहुत ही खास महमाद, आज हमारे साथ पाच बचे की इस खास पेशकश में जुनने वाले हैं, लेकिन सबसे पहले जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए, गुरू मिधिलेश जी का जोरदार तालियों से स्वा यहां से सीख कर वहां मंदर में जाएगा, यानि प्रभू राम और राम लला की सेवा करने का एक एक तोर तरीका, गुरू मिधिलेश इस वक्त प्रशिक्षित कर रहे हैं, सिखा रहे हैं, बहुत बहुत स्वागत है आपका, गुरू जी सबसे पहले तो, आयोध्या को आप और बीते कल में क्या डिफरिंस है? की थी, और ऐसे राम लला को देखकर महराज मनु ने चाहा था, कि सारी दुनिया इनके सुरूप को देखे, तो जब तपस्या करने गए थे, तो कोई कामना नहीं थी, पर देखकर ये कामना उनके मन में जग गई, कि ये यदि पुत्र बन करके इस धर्ती पर उतरित होंगे तो मनुश्यता धन्य हो जाएगी, और इनको देखकर के मनुश्योचित जीवन जीना सीख जाएगी, तो हम सब ने आज जो देखा, ये पहले कभी नहीं देखा था, इसकी पूरे देश को बढ़ाई और आपको विशेश बढ़ाई, कि आप अपने चैनल के माद्धिम से द इसकी पुरा मुश्या को माद्धिम